पवन सिंग की पतनी जोती सिंग ने क्यों कहीं ये बात रगदी दो करोड की डिमाट भूचपुरी फिल्म अभिनेता पवन सिंग शनिवार को आरह स्तित फैमली कोड पहुचे पवन सिंग ने जोती सिंग से तलाक लेने के लिए अर्जी डाली हुई है सुनवाई के दोरान पवन सिंग की पतनी जोती सिंग ने कहा कि वह तलाक के बाद कहीं की नहीं रहेंगी इसी के साथ उन्होंने पाच करोर रुपे की डिमान कर दी साथ ही कहा कि वह केस लड़ने को तयार है भुजपूरी फिल्म अभिनेता एक प्रसिद गायक पवन सिंग और जोती सिंग के बीच एक बार फिल सुलह नहीं हो पाई भुजपूरी स्टार पवन सिंग और उनकी पतनी जोती सिंग दोनों तलाक के लिए हाई प्रोफाइल मामले में सुनवाई को लेकर शनिवार को आरा सिविल कोट में पहुचे थे पवन सिंग और उनकी पतनी जोती सिंग ने कोट पहुचते ही कुटुम्ब न्यायले की न्यायधीश श्वेता कुमारी सिंग के समक्ष अपनी अपनी बातों को रखा लेकिन अंत में सुलह नहीं हो सकी दस दिनों के अंदर दूसरी बार पेशी थी इससे पूर्व 27 सितंबर को दोनों उपस्तित हुए थे इधर अभिनेता पवन सिंग के अधिवक्ता सुदामा सिंग ने बताया की दोनों पक्षो को सुलह के लिए बुलाया गया था जोती सिंग की ओर से पाच करोर रुपे की मांग की गई जबकि फिल्म अभिनेता पवन सिंग एक करोर रुपे दे रहे थे लेकिन वह नहीं मानी उन्होंने बताया की न्याइधिश के समझाने पर जोती सिंग नौइडा में एक मकान और तीन करोर रुपे की डिमान रख द उनकी ओर से वन टाइम सेटल्मेंट के तहत नौइडा में एक फ्लैट एवं तीन करोर रुपे की मांग की गई थी लेकिन पवन सिंग ने इसके लिए इनकार कर दिया पीडिता जोती सिंग का कहना था कि वह तलाग के बाद कहीं की नहीं रहेंगी वह अब आगे केस लड़ करने को तयार है ब्योरो रिपोर्ट देश्वा न्यूज